सथ स्रीयकाल रमायन रिशी वालमीक वलो लिखे गया महान गरंथ है ते इसनों हिंदुआ दे सर्व स्रीष्ट तार्मिक गरंथ होंदा मान प्रापत है यह संस्क्रित साहत दी महत्तव पुर्ण काव रचना है राम दी कहानी विच राजा दश्रत दियां तिन राणियां कोशलियां केकई ते समित्रा ते उना दे पुत्तरा राजक्मार राम लक्ष्मन पर्तते शत्रुगन दे पुट्तर जीवें चृतर दा वर्नन रमायन दे सत कंड़ा मिच किता गया है इस विच चवी सो दे क्रीव स्लोखान एह एक परवारिक ते समाजिक गरंथ है इस विच आदर्श पितापुत्तर पती पतनी पाई पाई मित्तर मित्तर राजा परजा सेवक स्वामी दे कर्तव दी चलक मिल दी है रमायन संस्कृत पाशा दा सरव प्रधव महा काव है इस सब तो प्रचीन रचना है इस दा हिंदी अनुवाद सोर्मी सदी विच गोस्वामी तुलसी दास्वलनों कीता गया है ये बहुती उत्तम ते लोकां दा प्यारा महा काव है जंगल विच रिशी बालमीक माता सीता नुँ अपने आश्रम विच आस्रा दिन दे हन ते एथे ही सीता पगवान राम दे दो पुत्रा लव ते कुछ नु जनन दे हन बालमीक ने एथे ही रमायन दी रचना कीती ते लव कुछ नु इस दा ग्यान दिता आओ अजसी रमायन दी कहानी दा पंजाबी अन्वाद पलिए शुबी श्यामा सैथ तन्वद हरजीत पम्रद जनन ते बच्पन कौशल देश की राजानी और जुद्धिया विच सूरुज वंशत राजा दश्रत राज करदा सी राजा बड़ा न्याकार सी ते बड़ी स्यानप नाल चुनेवे मंत्रियां दी सहायता नाल राज करदा सी इत्तों दी तर्तीवी बड़ी उपजाऊ सी इसलिए राजी दी परजा हर तरह खुच सी पर लोकान दी खुशी एक गल्लो धूरी सी इस दा कार ए सी की राजा बड़ा विर्द हो गया सी ते ओधे कर कोई उलाद नहीं सी आखर राजे ने देवतियान खुश करन दी एक बड़ा पारी यग रचया कुछ समा पाके राजे दिया तिन्ना राणियां देकर राजकुमारा ने जनम लिया सब तो वड़ी राणी कुशल लिया देकर शिरी रामचंदर ने जनम लिया दूजी राणी के कई दी कुखों जो राजकुमार पैदा होया उस दाना परत रख्या गया तीजी रानी समित्र देकर दो जोड़या ने जनम दिया, एक दना लक्षमन ते दूसरे दना शत्रुगन रख्या गया राजकुमारां दे जनम ते सारे राज वीच बढ़ियां खुशियां मनाईयां गिया ज़र राजकुमार कुछ वड़ी हुल ता इन दी सिख्या योग प्रबंध किता गया ता जो वड़ी होके देश दी पूरी तरह सेवा कर सकन सब तो जयाधा जोर तरम ते इखलाग ते दिता गया फिर उना दी मानसक्व उनजी वेदा दी सिख्या किता गया स्री राम चंदर अपने सब प्रामा मिचों वद चड़के सुन्दर ते सजीले जवान निकले। स्री राम चंदर ते लक्षमन दा आपस विच हदों वद प्यार सी। लक्षमन सदा परच्छामे वां स्री राम चंदर जी नाल ही रेंदा सी। उननय तो बिना ना ऊखाना खाणदा सी ते नाही सोंदा सी। ते ज़ स्री राम चंदर शिकात खेड़न जाण देसं ते लक्षमन सदा उनना नाल नाल रेंदा सी। ते उननятी रख्या करदा सी। एसे तना उदर परत ते शत्रुगंदी आपस वीच जोडी सी ओह दो सदा एक दुजे दे नाल नाल रेंदे सन राजा दश्रत नू राजकुमारा विस डोलता ते जवानी ते बड़ा मान सी एक दिन जद राजा दश्रत अपने सलाह करा मिच बैठा श्री रामचंदर दे व्याबरे सोच विचार कर रहा सी तां दरबाद ने इतला दिती कि रिशी विश्वा मित्तर राजे नू मिलनली आये हन। राजे ने आप जाके रिशी नू महाल अंदर ल्यांदा ते बड़े सत्कार नल पुछया खुकम करो मैं तो हड़ी की सेवा कर सकदां विश्वा मित्तर ने हसके किया मैं तो हाथों आस रखदां कि तुसी अपने बचन नू पूरा करोगे गल इस तरह है कि जद मैं पूजा करन लगदां तो दो राखष मारिश्टे स्वाहो पूजा स्थान ते लव अतिमा सुटके उसनू परिश्ट कर दिन देने। केवल राजकुमार रामचंदर ही इना राक्षानदा टाकरा कर सकदा है। मैं चौंदां कि दसना को देना ले तुसी राजकुमार नू मेरे नाल मेरे आश्रम विच जान दी अग्या देओ। विश्वा मित्तर दी मंग सुनके राजा बड़ा निराज सते दुखी होया क्योंकि राजकुमार रामचंदर राजे दी जिंद जान सी। तो एक पल्ले भी राजकुमार नू अपनी अखों उल्ले होना बरदाश्ट नहीं सी कर सकदा। वो उनानू इस खतरना काम ले किमे पेज सकदा सी। उन्ने टुटे फुटे शब्दा मीच रिशी नू कया मैं तो हडे नल आप चल दा हां। अखो ता मैं अपनी सारी फौज पेज दिन दा हां। पर रामचंदर मेरे जीवन दा सहारा है। उन्नू मैं किमे एक खा तो उल्ले कर सकदा हां। नले राम हाली मुंडा खुंडा है। वो इना प्यानिक राक्षां दा टाकरा किमे करेगा। ऐस उन्के विश्वा मित्तर उन्नू बड़ा क्रोध आया ते उन्ने बड़े सकत शब्दा विच किया। राजा तू आपए इकरार किता है। ते हुन इकरार तो फिर गयाए। इस तरह करना रगुकुल दी रीत दे उल्टे। मैं हुन वापस चल्ले आँ पर तू याद रखी ते न्नू इस अवग्या फल पुग्दना पवेगा। विश्वा मित्र दे मुहों ये सखत बचन सुनके राजा सहन गया। इस ते ओदे मंत्री विशिष्ट ने राजे नू समझाया। बचन दे के उसनू वापस लेना एक तर्मी राजे दा करतब नहीं। कि तुसी समझ देओ कि विश्वा मित्र नू नहीं मार सकते ओता एस सब कुझ श्री रामचंदर दी सुब्वा वदाउन लेई कर रहे ने। एस सुनके राजा श्री रामचंदर नू विश्वा मित्र दे नाल पेजन लेई मन गया। श्री रामचंदर ते लच्मान नू में नाल लेके रिशी अपने वन आश्रम तुर्पया ते कई दिन रा विच दोहां राजकुमारा ने रिशी दी बड़ी सेवा किती। आश्रम विच पहुंच के विश्वा मित्र पुजा करन ही लगा सी कि राखश मरीश हो थे आप उंचिया। पर श्री रामचंदर दा एक तीर इस जोर्नाल उस दी शाती विच ल छोटे मोटे राखश वी कम आये ते पूजा सफलता नाल समापत हो गई। अगले दिन आश्रम दे रिश्या विच मित्हिला दे राजा जनक दे परसिद तनुख दी चर्चा हुई। उन्हां पता लग गया कि राजा एक पारी यग कर रहा है। इसलिए उस सारे इकर्थे ह को के मिठिला वल तुरुपे उसरी रामचंदर ते लक्षमन नुई नाल ही लेगे। रावी चो दुहां राजकुमारा नुँ कई मुशूर थामा विखांदे ते उना थामा नल सबंद रखनिया कहानिया सुनांदे रे। जदो सब जने मिठिला विच पहुंचे ता राज निग्गा स्वागत कीता। विश्वा मित्तर ने राजा जनक नुँ किया कि राजकुमार रामचंदर राजा जनक ते तनुख नुँ विखांदे इच्छ खन। राजा जनक ने दस्या कि हे कुमान असल विच शिवजीदा सी ते उना राक्षानाल जंग समें ताह ए ओदे वडवडेर्या विचो देववर्तनु बक्षया सी। राजे ने एवी दस्या कि एक वार जादो अपने खेत विच हलवार रहा सी ता खेत विचो एक अती सुन्दर लड़की निकली जिसना ना उनने सीता रख्या। ते अपने लड़कीया वांगी पालेया। ते राजे ने प्रण किता कि उसीता दा व्या उस राजकुमार नाल करेगा जो उस तनुख नो मोड़ मेंच सफल होएगा। बहुत सारे राजेयां थी राजकुमारा ने उस तनुख ते अपनी किस्मत अजमाई किती पर हाली तक कोई सफल नहीं हो सक्या। विश्वा मित् तनुख ही के सज्जी हुए पाल के विच रखके ते फुलन ने सेरे अनल टाक के लेंदा गया। शिरी रामचंदर ने राजे दी आगया लेके तनुख चुकिया ते जद उन्नों चिलना चिड़ा के निशाना मान लगे तो बड़ी ड्रोनी आवाज नल एन मिचकारों दो तोटे हो गया। सब है रानसन कि उस तनुख नों जिसनों चुकनावी असंभव सी श्री रामचंदर ने किमें दो तोटे करके रख दिता है। व्या ले वदिहा वल तुर्पया। राजा जनक ने अपने महमाना दा डिगा स्वाग्द किता ते बड़ी तूम ताम नल सीता दा व्या रामचंदर नल ते अपनी छोटी लड़की उर्मला दा व्या लक्ष्मन नल कर दिता। विश्वा मित्तर ने राजा जनक पासों वो राजा जनक ने क्या मेरी लड़की सीता नो तुसी अपना जीवन साथी सवीकार करो। मैं इच्छा करता हां कि एतनों मनों तुहाड़ी सेवा करे ते दुख वेच तुहाड़ा साथ देवे। व्या तो पिछो जन्ज अजुद्या वाल तुर्पई उना दे स्वागत ले लोकाने शेयर नो बड़ा सजाया ते उना ते फुल्लांदी वर्खा कीती। केकेई दी साजश कुचेर पिछो राजगमार परताते शत्रुगन अपने मामे असवपती पास चलेगे राम अते लठ्षवन पिछां और युद्या विछीरे शिरी राम चंदर बड़े शांचित तथे मिठ बोलडे सन। और कदी किसे नाल रुखा नहीं सन बोलदे जे कोई उना नल चिंग्याई करदा, ता उतीन्वा जो सिर्चुक जन्दा पर जे कोई उना दा बुरा चितवदा, ता कदी अपने मन्ते नाल्यां दे। गुनवान अते स्यान्या दी संधत करदेशन ते अपनी हिम्मत ते शक्ती दे बाव्युद्वी उनने मन वीच कदी रती परवी हंकार नैसी उपजदा। और बुज़ुर्गां दा सतकार करदेशन अते अपने पिता दी परजाना बड़ी नेक तिली दा वर्ताओ करदेशन और गरीबां ते द्या करदेशन ते बुर्या नल सक्ती नल फेशांदेशन और निरी परवे तरता दी मूरत सन ते ओ सच्मुच दे करम योगी सन शश्तर विद्या अर्थे विद्धान दी जानकर विच उना दर कोई टाकरा नेसी कर सकता ना केवल राजा दश्रत बलकि सारी परजा उनाते मान कर देशन राजा दश्रत बड़े बिर्द हो गे सन और चंदे सन कि उजुन्दे जी शिरी रामचंदर नो गद्दी ते बठा दें इ विद्या विचार है कि मैं जुन्दे जी तेननो गद्दी सौप देवां पामें तू बड़ा स्याना हैं समझदार हैं फेर वी मैं गद्दी सौप पन तो पहलना तेननो एक नेक सला दिन दहां एक राजे दा करत वे क्यों निमर्ता दा सुमा होवे ते अपनी एक खाइशा नू काबू विच रखें काम ते क्रोध नू नेडेना टुकन देवे अपना खजाना सदा परयार रखें अपनी परजादी सई हालक तो सदा जानूरे और नियाकार हुवे ते ग्रीब अमीर सबनू इको जया जाने ते लोग पलाई नू सदा मुख रखें शिरी रामचंद इसलिए राजकमार नू अपने बच्चयां मांग प्यार कर दी सी जादो नू पता लगा है कि राजा दश्रत ने राजपाठ अपने सब तो वड़े लड़के श्री रामचंदर नू देन दा फैसला किता है तो सड़ बल के कोले हुगे और सिद्धी रानी के कई कोल गई त श्री रामचंदर दे तख़त दे बैठन दी खबर जा सुनाई के कई ने खुशकबरी सुनके मन्थरा नू एक कीमती हार इनाम दिता ते क्या मैं बड़ी खुशा है कि राजा ने राम तख़त दे बठाउन दा फैसला किता है राम ते पर्त मेरे लिए दोएं इको जे ने पर मन्थरा हार नू वगा के मार्दया कैन लगी तू चंगी मा आएं कि तेनों अपने पुतर परदा ख्यालता की नहीं तेनों पता नहीं कि राम दे तख़त दे बैठन नाल परदा हक मारया जावेगा ते तेरी हाल ते कुशलिया दिया गोलिया नालों मी पहरी हो पर मन्थरा बाजना आई ते उन्हें एदर उद्धर दियां लाखे ते तंकियां ते गल्त दलीला देखे कि कैई दा मन रामचंदर दे बुद्ध पड़का दिता ते उन्हों मना लिया कि किसी ने किसे तरा रामचंदर दी था परतन उताखते बठाया जाए इस तज्वीज नो सिरेचाडन ली मन्थरा ने कि कैई नो एक व्योत दा सी उन्हें कि कैई नो याद दवाया कि बौचिर पहलना राजा एक वारी सखत जख्मी हो गया सी ते कैई ने राद दिन सेवा करके राजे दी जान बचाई सी राजे ने खुश हो के उन्हों दो वा और मंगन ली क्या सी जो ककई ने उस वेले नहीं सन मंगे मन्थरा ने राणी नो किया कि हुँ मवक्का है कि उराजे नो अपने बचन पूरे करन ली कहे एक एक ही राम चंदर दी था परतनों तखते बठाया जाए दुझे कि राम चंदर नो 14 साल ली बनबास ते पेज दित करे ता ओ उस नो अपने वार पूरे करन ली के कैई हसत दी अग विच पढ़क दी होई मंथरा दी सलाह मन गई ते कनपटी लेके फर्षते मुद्धी होके जापे उद्र राजा दश्रत ने श्री राम चंदर नो तखते बिठाउं दियां सब त्यारियां मुकमल करन पिछो सोचया कि एक खश्खबरी ओ अपनी सब्त प्यारी राणी के कैई नो आप जाके दसे जद राजा में हल विच पहुंचया ता ओ राणी नो रोंदियां ते फर्ष्ट मुद्धे प्याँ वेखके बड़ा है रानोया उन्हें बड़े प्यारनार ओदे दुखदा कारन संब राजा अपनी राणी दे मोजाल विच इतना फस्या होया सी कि ओ राणी दी किसे वी मंग नो ठुकरान दा सुफने विच वी ख्याल नैसी कर सकदा है इस रियोंने ओधी मंग नो पूरे आ करन दा इकरार के दिता सारी गल पकी करवा के का कई ने क्या मेरी मंग ए है कि पर तनू राम दी थां तकहत ते बिठाया जाए ते राम नू चौदा साल दा बनमास दिपता जाए इस मंग दा राजे नू सुफने विच भी ख्याल ने सी एस सुन्दया ही मानू राजे ते गाम ते दुख दा पहाड डिग पया शिरी राम चंदर ओधिया अक्खान दा ता तेरिये मंग मनो मैंनू मौत नू सद्दाय इस तो बिना होर जो भी चाहे मैं मनननू त्यारा राजे ने बढ़ियां मिंता तरले किते पर क्यकई अपनी मंगते अडिही रही राजा सोचदा सी क्यों अपनी अग्याकार राणी को शल्यान किमे मूँ बखाएगा जिन्नू और ने क्यकई देवास विच आके दुरुकारया होया सी सुखा विच पल्या रामचंदर बंदे कठन जीवन नू किमे सहारेगा सीता अपने पती दावे छूडा किमे सहेगी अंत विच राजे ने अपने रत्वान सुमंतर नू हुकम दिता क्यों रामचंदर नू उथे ब लाल या विच जा सुमंतर रामचंदर दे महल विच पहुंचिया ता उथे ताजपुशी दे त्यारी विच बड़ी गहमा गया लगी होई सी अपने पिता दा सुनेहा सुन्दया ही श्री रामचंदर उस पास पहुंचे हमेशा वांग लक्षमन उना दे नाल ही गया विच जरूर कुछ काला है उनने काली विच के कई तो पुछया माता मैं थों कोई पुल हो गई है राणी ने रुखे जे शब्दा में च उत्तर देता राजे ने मैंनो एक बचन देता है जिसना पूरा करना तेरे वास से राजा डरदा है कि रामचंदर उस सुनके कि ते द दो वर दिते सन मैं हो वर अज मंगे ने एक एक की तखते पर तनो बठाया जाए ते तूं 14 साल ली ब्रमास वीचे चला जाए अपने पिता नो नमोशीत बचान ली तेनो ए बचन पूरे करने चाही देने श्री रामचंदर ने बड़े ठ्रमेत शांती नाल उत्तर दिता प ली तो हड़ा हो कम काफी नहीं से सो पिता ते माता नो प्रनाम करके श्री रामचंदर वापस अपने महालवाल चलेगे जो दो ए खबर कुशलयन मिली ता उन्ने बड़ा बर लाप किता पती दे प्यार तो वांजी होई दा अपने पुत्तर दा प्यार ही एक सहारा रह गया कुशलयन दुखी वेके ते अपने प्रान अर अन्या होंदा वेके लक्ष्मन नो अपने पिता ते मत्रैमा केकई ते बड़ा रू आया पर श्री रामचंदर ने उन्नो बड़ी मुश्कल नाल शांत कर देता कुशलया कैन लगी मेरा थे रैंदा हुन की हाज जे बेटा ते बिना मैं किमी जियांगी मैं मी बनवास विच तेरे नाली चल दी हां। श्री रामचंदर दा चेरा जो हमेशा फुल वांग खिड़या रंदा सी गंभीर ते उदास वेके सीता दे मन विच कब रहत पैदा हुगी। वो अपने पती नू उनना दे उदास सीधा कारण पुछन लगी। श्री रामचंदर ने उननू सारी गल दस देया किया। पिता जी ने मेनू अग्या किती है कि मैं चौदान साल दी बनवास चला जावां ते मेरी था पिछे पर तराज करे। मैं अज ही जा रहे हां तो उदास न हुई ते मेरे पिछो मेरे माता पिता दी सेवा करके अपना फर्ज निभावन। एस सुनके सीता हस पे इते कैन लगी तुसी कमाल कर दियो। पत्नी दा पती तो जुदा होना मौत दे ब्राबर है। ओ अपने पती दे सुख दुख दी तुर्दा साथने। उन मौत भी उस दे पती तो नहीं में छोड़ा कर सक दी। जिते ओ पती दे उते ही ओदा स्वर्गें पामे राजमाल होवे जा कखांदी चुगी। जिते तुसी जाओगे मैं थोड़े नाल ही जावांगी। सीता दा दृड़ा रादा वेके श्री रामचंदर नू ओदी बेनती मननी ही पेग। ऐसे तरह लक्षमन्य में श्री राम रामचंदर लक्षमन ते सीता ने अपना सारा तान दौलत गरीबां वीच बंड दिता ते बनवास ती त्यारी मुकमल कर ली। एक खबर विजली दी तेजी नाल सारे राज वीच फैल गई। ते हर था खुशी दी था मातम छा गया। तिन्ने जने फेर अपने पिता राज दश्रत पास गे श्री रामचंदर ने अपने पिता तो सीता आते लक्षमन स्मेत जान दी आगया मंग दिया क्या असी खुशी खुशी बनवास नो जा रहे हैं। तुसी बिलकुल चिंता ना करे हो जिमें असी एथे रह के थोड़े हुकम दी पालना कर दे सां असी बनवा अस notice पेजिए दान पर सिरी रामचंदर ने अपने प्रा पर दे राजविचों कोई वी चीज लानी अपने प्रन दे विरुद समय देयां सविकार करनो ना कर देती। अते सन्यासियां दा पिख तारन कर लिया। शिरी रामचंदर अपने पिता नँभेंति कन पिछों क्यो उना दी माता रानी कोशल्या दा ख्याल रखन राथ ते चड़ बठे इस ओनवाले विछोडे कन रोंदे कुर्ला दे लोका दियां राथ ते के तारान लगियां हुएं सन जद राथ तुर रहा ता ओवी मगर-मगर पैदल ही तुर पए राया दश्रत विछोडे नू बरदाश्णा करदा होया मूर्छा खाके डिग प्या पर कोशल्या ने उनू सहारा देके उठाया ते महाल वीचे उन जा दिता बनबास नू जाना श्री रामचंदर ने लोका नू बठेरा समझाया कि करानू मुड़ जान पर उन्दे राथ दे मगर-मगर तुर दे रे पर जादा अपने ले इतना प्यार वेके ओ राथ तो उतर के लोका नाल ही तुरन लगवे तम उस नदी ते पहुंचे आ राथ प्याजी श्री रामचंदर ने उठे ही राथ कटंदा फैसला किता सुएरे सुएरे ज़ज श्री रामचंदर उठे ता सब लोक पूखा ते दुख दे करन ठक्कि होए कहून करके कूख सुकते सन एवेक की शिरी रामचंदर जी ने सुमंतर नू रत त्यार कन लिक्या ते उसते चड़के तिन्ने जणे बिना किसे नू दसे नदी पार कर गे कुछ दूर जाके लोकान पलेखा पानली सुमंतर नू किसे हो रहे पाखे आप एक संगने जिम्दल विचे लोग होगे ज़र नदीदे किनारे सुते लोक जागे तो शिरी रामचंदर जीनों उठे ना वेक के बड़े दुखी होए ते उना दा कोई खुरा खोजना लबन करके उदास चित करानों वापस मुड़ पे हौली हौली सफर कर दे शिरी रामचंदर परियाग विच जथे गंगा आते जमना नदियान दा संगम है पहुंच गे उथे एक तपोवन विच परसिद रिशी पर दवाज रेंदा सी उथे रात कटके चितर कूटवाल जथे वालमी की रेंदा सी तुर पए उथे वोई कु विप्ता दा दोश लांदया होया उन्नों बुरा पला कैन लगी फर दश्रत ने उस तो आपने कित्ते दी खिमा मंगी ते दस्या के विप्ता ओदे कित्ते पाप दा प्रतिकर्म है राजा ने किया छोटे हुंदया तो इमन तीर अंदाजी वीच कमाल हसल सी मैं बिना वेख तो इक सादूनों मूर्शत वेख के मिनों अपने कित्ते दे बड़ा पश्तावा लगा मैं ओदे माता पिता नों इस बारे जा दस्या दुखी माता पिता ने मैंनों स्राप दिता कि उन्हाने क्या तू मेरे निर्दोश पुतर दी हत्या करके मेरे दिल नों तोड़े आए तो वे अपने पुतर दे दुख नल मरेंगा यह कै कि माता पिता दोषा ने स्वास त्याग दिते एक कथा दसन्या ही राजा अपने पुतर दे वी छोड़े कन पुबह मार के रोन लग पया अते इससे दुख वीच वी उस ने मी स्वास त्याग दिते राजा दश्रत दी मौत ते सारे राज वीच सोग पया गया विशिष्ट ने क्या कि राज सिंग असर खाली नहीं रहना चाहिए दा दश्रत दा हुकम सी की गद्धी परतनों दिती जाए इसलिए परतनों जो उना दिना वेचे शत्रुगन नाल ही अपने माम में पास रहाया जाए ताज पोशी ले सद ले जाए पर जो मुसीबता राज ते पिछले दिना में चाहियां सन ओधे करनी पिनकना पाई जाए जद परतनों सद्धा मिलया ता उन्हों अंदरों ही खुड़क गई कि राज ते जरूर कोई अचन चेत विप्ता आ पही है परतते शत्रुगन दोमें अयुद्या विच पहुंचे ते सिद्धे राज महलवल गए परत अपनी माता नों पर नाम करके पुछन लगा कि उदे पित कि थे हैं कि कई ने दस्या कि ओ चलाना कर गे हैं एक दुखदाए कटना सुनके पर तदिया अठा मिच पानी आ गया ओ कहन लगा है मैं थो तो शिरी रामचंदर ते लक्षमनी चंगे ने जो पिता जी दी मौत समय उना पास हैं पर इस वेले रामचंदर कि थे ने ओई मेरे परानते कोई मेरे हुन पिताते मेरे मितरने के कही ने दस्या ओदा सीता ते लक्षमनाल 14 साली बनवास चले गेने पर दुख ते हरानी ने कबरा के पुछन लगा उस महान ते पित्तर आत्माने की कसूर किता है जो उसनों ऐस सजा मेरे किता कही ने उत्तर दिता रामचंदर कोई कसूर नी किता सोग मैं तेरी खातर उन्हों देश निकाला दिवाया है ता जो राज पाठ तू संभाल सके हुन तू अपने पिता दी किरिया करके अपना हक संभाल एस उनके परत गुसे विच चाहे शेरवां गर जया तू मेरे प्रान बनबास दिवाया मेरे पिता दी मेरे गल्त हक दवाके दुनिया में नमोश किता है तू मेरी मानी बल्कि मान दे रूप विच मेरी जाननी दुश्मन साबत हुई है इतने निक दरबारी रल के पार्त पास आए उन्हा परत नू बेंती किती तो राज पाठ नू संभाले पर परत ने सक्तिनल उत्तर दिता दुश्मन साब तो बड़ा राज गुमारी राजपड़ा हकदार हुंदा है असी कोना जो इस रीदी उलंगना करिए इस तकहते सिरी रामचंदर दा हक के ते वही इस ते बैठनगे पर ने मंत्रिया नो त्यारी दा हुकम दिता तां जो शिरी रामचंदर पास जाके उन्ह नार ही होगे अते कुछ दिना सब विच्छों जंगल विच पहुंच गए जित्थे श्री रामचंदर रैसे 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 एक देन जंगल दे जानवरानों डारते कब्राट विच एदर उद्र पाजिदे वेख श्री रामचंदर ने लक्ष्मनों एक उच्छे रुखते के इस पाज़दा कारण जननली क्या लक्ष्मन ने रुखते चड़के पर्ती फौज मों अपने वल आउंद्यावे के उच्छी सरी क्या पर्त सनु मारनली फौज लेकी आया है श्री रामचंदर ने लक्ष्मनों बड़े प्यारना समझाया उस राजगदी दी की खुशी हो सकती है जो एक प्रादे लव नल रंगे हत्था नल प्रापत किती जाए पर्त बड़ा नेके उसा डेवाल व्यरी बनके नी बलकी प्यार अते सितकारना सनु मिलन आ रहा है जल्दी ही परता ते दिश्रत रुगन कुटिया विच महुच गे श्री रामचंदर पुझे बठे सन ते सीता ते लक्ष्मन ने सन्यासियां मांग रुखा दियां छालना ते हिरन दिखालना स्री टक्या होया सी अपने पुझनिक प्राण इस हाल ते देखे परतनी अखां विच अस्थरू आगे ते ओ उना दे चरना ते टैर पया श्री रामचंदर ने उठके उन्हों अपने गलना लाया ते ओदे उत्थे आन्दा कारण पुझे पर थने दस्या कि उन्ह देपी पिता दश्रत श्री राम चंदर देवी छोड़े करन स्वर्गेँ पार्द हार। 6. साड़े पिता हुकम एसी कि मैं 14 साल बनभास कटके पर पत दतार खकते बठें श्री रामचंदर जी ने परतन न समझाया ये पिता जी दे हुकम दी उलंगना जाओ ते राजप्रबंद संभालो अखर परत श्री रामचंदर जी चरना दे डिक के बेटन ती करन लगा राज तो हड़े नाते ही होएगा तुसी जिसनों चहो अपना नाते राजप्रबंद चलाओं दी अग्या कर दे हुकम परत दे हट करन ते श्री रामचंदर ने अपने खड़ावान उननों अपनी निशानी वज़ों दे दिया परत ने प्रण किता के चोदान सालाम नाल सन्यासियां मांगे शेयर दे बाहर रहेगा ते जंगली जड़े बुटिया खाके गुजारा करदा रहेगा ते श्री रामचंदर ने खड़ामा राज संगा संते रखके उनना दे नाते राजप्रबंद करेगा एक के परत जुद करते कर दे महाराश्टर दे प्रसीदे डंडक नामी जंगल वीचे जा देरे लाई एक पारदे सन्यासियां दा एक वांधवास सी स्री रामचंदर जी ने गुदावरी नदी दे कंड़े ते एक बड़ी सनी पुटिया बनाली ते दस सर ओथे हीरे ते बनवास दे दे दे लंगी ओशी रामचंदर दे आती सुन्दर रूप नुवेखने ही औनना ते मुहत हो गी औने श्री रामचंदर को नो उनना दे ना पदा दे बनवीच रहें दा कान वुच्या श्री रामचंदर जी ने ओननू बड़ी निमरतनाल सारी गल दसी इस ते राक्षणी ने क से विच किया मेरा था व्या हो चुका है लक्षमन को आ रहा है सोना सजीला जवाने तो इसनल व्या करला जा सुरूप रका ने लक्षमन नो व्याद ही पेश किती तो उन्हें व्यग मुखाल विच किया मैं था तेरे नाल व्या करनी सक्दा क्योंकि मैं व्या ना करन्दा प पर लक्षमा ने बिजली दी तेजी नाल शुरूप नकादन राक कते कन कट दे तो उच्ची उच्ची चंग्रा मार दी ते पीड़नार कुरलांदी हो थो दोड़ गी ओने अपने दो राक्षेश प्रामा खार दे दूशन कोल जाके अपने दुख्रा फड़ा फूल या ओ दो जो खार दे दूशन दा प्रासी जाद सी केंदे हन की रामन पिशले जनम वीची कुत्तम विद्वान दे महा देवते विशन दुख्रा दा महान पगर सी उन्हें तपस्या द्वारा अपने एक होर मितर तत्वस्वी नल स्वरग्दे द्रवान दी पद्वी प्रापत कर ली एक दैना जैसी ते दुझे दैना विजय उन्हें एक वारी तिको जोरी करके एक प्रमात्मा आत्मानों स्वरगंदर जानत तो रोकिया इस अपराद ली हुकम होया कि उन्हें जानता तरती ते सत वार एक पगदे रूप विच जनम लेना पवेगा जा तिन वारी विशनु दा सच्चा पगसी तो उस तो बहुत समावी छोडा ब्रदाश नहीं कर सकदा सी इसलिए उन्हें प्यार दे सत जनमा दे थां वदी दे तिन जनम लेने सभिकार कर ले पहली वार उन्हें हर नाकिश दे रूप वीच दुझी वार रामन आते तीजी वारी शिशु पाल दे रूप वीच जनम लिया अब कंपन राक्षतों आपने प्रावान ते रामचंदर दे हत्तों मारे जान दी खबर सुनके रामन नू बड़ा क्रोध आया तो क्यान लगा मैं रामचंदर नू मार मुका के ही साल लवंगा पर आप कंपन ने सलाद दी कि निदी लड़ाई नरो जाएगा एसला रामन नू बड़ी पसंद आई श्री रामचंदर दी अवाज विच बड़ी उच्छी अवाज विच कैन लगा हाई लक्षमन हाई सीता मैं मारे अगया जल्दी आओ मैंनू बचाओ एह दर्द पर ही अवाज सीता दे कन्नी पई तो उन्हें लक्षमन नू उससे वेले अपने पती दी मदल ले जान वास्त लक्षमन अपने प्रादे हुकम दा बद्दा सी उन्हें सीता नू बठेरा समझाया कि इस विच कोई फ्रेब है तोखा है पर सीता ने एक ना सुनी सगों कैन लगी मैंनू पता है तूं बहान ना करे हैं ते तूं प्राणू मरवा के मैंनू काबू करें दे सुफने ले रह यह कह के उन्हें सीता नू नमस्कार कीता ते दुखी दिलना सिरी राम चंदर जीनू लबबन ले चला गया लश्मन दे जांदया ही रावन एक सादू दे पेस्वी चुत्थे आ पहुंचया ते सीता दी सुन्दरता दे पुल बनन लगा एक सादू दे महों योग शबल सु अन्त रामन अपने असरी रूप पिचा के कहन लगा मैं लंका दा राजा रामन हां तेरे वरगी सुन्दर इस्त्री बन्बास विच मारी मारी फिर दी चंगीनी लग दी तू मेरे न लंका विच चल के मेरी राणी बन ते ऐश विच जीवन बसर कर सीता ने गुसे विच चाई शेरनी वांग गर्ज के क्या मैं राम चंदर दी पत्निया दी कोई ताकत में नो उस तो अलग नहीं कर सकदी राम दी पत्नी नो हत पोना मौत दे मूविच जान दे बराबरे एदाव न चल दावे के राम ने सीता नो ड्रौन तमकान दी कोशिश किती उनने क्या मेरी शक्ती तो देवते भी डर देने राम के वली कसदारन मनुखे ते मैं राक्षान दा राजा हां पर सीता जरा ना कबराई ते कैन लगी राम दी पत्नी नो हत लाके पामे कोई राख पर ओधियां चिकान नो सुनननवाला कौन सी राविच रोंदी को लांदी दे हत्थों किते ओधियां टुटियां चूडियां किते गयने ते किते बसतर डिख दे रे अंतनू लंका पहुंच के रावन सीता नो अपने महल अंदर लागया उत्योंने इक वार फेर उन्हों व क्यों चड़ाया है लक्षमन ने किया कि ओननू मजबूरन सीता नो चड़ के आउना प्यासी क्योंकि उन्हों उस्ते अपने प्रादी इस्तरी नो बुरी अक्र नाल विखंदा दोश लाया सी दोहाने आसपास सारे बंदा पत्ता-पत्ता फोर मारया पर सीता ओथे हुंदी सीता लब दी रावी चिक था उन्हाने दखनवाल सीता दिया तुटिया चूडिया विखिया एसलियो दखनवाल तुर पे रावी च उन्हाननू कवद नामी एक राकश मिल आए जिसने उन्हों सला दिती उन्हों बांदना दे सर्दार सुग्रीव नाल में तरता गंडन अर सुग्रीव रेदा सी दो निडर योद्यान अपने वाल आंध्यां वेख के सुग्रीव नू डर पया गया कि किते हो दे प्राव बाली दे साथी ना होन जो उन्होंने उन्हों मारन ले पेज्जे होन पर उदा बहादर जन्नेल हनुमान अगान जाके दोहां योद्यान नू पुछ जादोना दस्या कि उसीता नों लबन ली सुग्रीव दी सायता मंगनली आये हन ता हनुमान खुश हो गया क्योंकि उन्हों यकीन हो गया कि इना योद्यानी मदद नाल सुग्रीव अपने प्रावाली दा ओदे पासों खोया होया राज वापस जित सकेगा हनुमान ने सुग्रीव अचरी राम चंदर दी आपस विच मुलाकात करवा देती सुग्रीव ने शरी राम चंदर नों दस्या कि कुछ समा होया उन्हें रावान नों एक सुन्धर इस्त्री चुख के लई जांदी वेख्या सी तो उस इस्त्री दे हथों डिगर मौलत ज्यान उनने सामके रखे हुए हन ओचीज़ां सुग्रीव ने कुंदर विचो कांड़ के लिया दियां उन्हों वेक ने आहीं शिरी रामचंदर पचान गे कि ओ सीता दियां हन इस विच्छों सुग्रीव ने रामचंदर नो सीता दे लबन विच पूरी सहायता दा यकीन दिवाया एक तकड़ी लड़ाई विच जिस्वे शिरी रामचंदर ते लक्ष्मा ने सुग्रीव दी मदद किती बाली मारया गया ते सुग्रीव तक दमालक बन गया जद मस बरसाती मौसम खत्म हो गया ते सुग्रीव ने अपने किरार उनसार बांदरा दे टोल गया नों हनुमान, नील, अंगध, आद दी, अगवाई हेट सीता नों लबन लई चारो दिशामा वल पिज्या हनुमान दखान दिशा वीच लंकावल गया ते बिल्ली दा रूपतारन करके राजतानी वीच पहुँच गया ते करकर जाके सीता नों लबदार रया उन्हें राजमहल दा कोणा-कोणा फोल मारया पर सीता दा किते भी पताना लगया पर उन्हें दिल ना छड़या ते अंत अशोक बान वीच उन्हें जाल लबया और ड्राणिया ते कुरूप राक्षियां दे पैरे वीच सिर निवा सुटी बड़ी उदासी वीच बैठी सी इतने नों रावनों थे आ पहुंचया ते सीता नों बेंती करन लगा तो मैंनों अपने प्यार दान दे ते मेरे नाल व् छोड़े करन बड़ी दुर्गल हो चकी सी क्यान लगी मैं अपती बर्ति स्त्री हां रामत सिवा दुझे मर्द ख्याल तक करना वी मेरे लिए पाप है तो मैंनों मेरे रामकोल वापस पंचा दे ओ मित्रां दा मित्रे ते व्यारियां दा व्यारी एस उनके रामन बड़े त दे राजी खुशी होंदा हाल दसिया ते राम चंदर दी मुंधरी जो उनाने निशाननी वजो धित्ती सी वखाई तसल्य हो गई सीता ने हनुमान नू क्या क्यों जल्दी उनू छुदाना परबंद करन नेता साल दे अनतते रामन उनू जाननो मरवा देवेगा पैरेता राक्ष्णिया नू जद हनुमान बरे पता लगा तो उन्हें उस ते हमला कर दिता पर हनुमान ने उनू चबदे ही मार मुकाया जड़े से लड़ाई दी खबर रावन नो पहुंची ता उन्हें अपने योदे पुतर इंदर जीत नो हनुमांदे फड़न ले पेज जया उन्हें अपने यादू दी शक्तिनाल हनुमांदे मुश्का बनके उन्हों रावन पास पेश किता रावन ने पुछया तू कौन है ते थे की करना आया है उन्हें दस्या मैं श्री रामचंदर दा दूतां मैं बेंती करदां कि तुसी सीता नो स्री रामचंदर पास वापस पेश देओ क्योंकि जे स्री रामचंदर लंका ते चड़ाई करके आगे तर तुसी राजपार्तों की जानतों भी हत तो बैठोगे एस उनके रावन नो बड़ा क्रोध आया ते उन्हें हुकम दिता कि हनुमान नो जन्नो मार दिता जावे पर रावन दे प्रा विभीशन ने रावन नो इस तरह करन तो रोकिया ते क्या कि एक राजपार्त नो मारना तरम दे विरुद है रावन पामेक रोध विच सी फिर भी प्रादी गल मन गया पर कैन लगया कि बांदर नो अपनी पूश सब तो प्यारी हुन दिया इसलिए सजा वजो हनुमान दी पूश नो साड़ दिता जाए सेवकान नो दी पूश गर्द रूम बन के अगला देती अचानक हनुमान ने अपना पूरा तान लाके स्री नो फुलाया ते ओधिया मशका तुट गिया तो पाजिके कदी इस मकान ते कदी उस मकान ते पुढकन लग गया इस नल थाँ थाँ अग लग गई ते पूश ती अग नो बुजान ली उने समुन्दर वेचे चुबी मारी फिर उत्तर वल सुग्रीव दे टिकाने ते पूँच गया उद रामन ने वी युद दी त्यारी शुरू कर दिती राक्षा नो अपने राजा रामन दी शक्ती ते बड़ा मान सी उन्हों पूरा विश्वा सी कि जित उना दी ही होवेगी पर रामन दा प्रा विभीशन बड़ा स्याना सी उन्हें रामन उसला दिती कि जुद दनाल फजूल नुकसान करौन दी था बेतर है कि रामन सीता नो वापस कर दे वे इस ते रामन बड़ा लाल पीला होया ते उन्हें विभीशन नो बुरा पला किया विभीशन रामन दा साथ छड़ के शिरी रामचंदर नाल जार लिया पलना तर सुग्रीव ने उन्हें रामन दा जसू समझ गे उस ते शक किता पर हनुमान दे कैनते सब दा शक दूर हो गया शिरी रामचंदर ने उन्हें यकीन दवाया कि रामन नो मार के लंका दा राज विभीशन नो सौंप देंगे सुग्रीव दी बांदरा दी फौज ने समंदर विच रुख दते चटानना सुट सुट के पांज दिना दी मेनत नाल एक पुल बना लिया ते सारी सेना लंका दे कंडे ते जा उतरी युद लंका पॉंच के शिरी रामचंदर ने अपने सेना नो लड़ाई दी त्यारी दा हुकम दे दिता रामन ने अपने महल दी छाते चड़के वैरी दी सेना दा हड़ विख्या पर उन्हें अपना होंसला ना तैन दिता ओ अपने मंत्रिया नल युद बारे मश्वरा कर रहा सी कि ओदे नाने मालियावान ने रामचंदर नल समझोता करंदी सला देती रामन ने एक रोध विच आके किया मेरे समने दा देवते भी नी ठैर सकदे ए राम की बलाए पामे मैं मैं मैंदान विच शहीद हो जावा पर मैं कदी किसे समने नहीं चुकांगा इस पिछो उसने शैर दी रख्याता परबंद किता उत्री दर्वाजे ते ओ आप खड़ा हो गया श्री रामचंदर ने अंगद राई रामन नो सनेहा पेजिया कि जानता ओ सीता नो वापस कर देवे जान टाकरे ले त्यार हो जावे अंगद आई सुनेहा सुनके रामन ने अपने चार रख्याक्यानों हुकम दिता कि दूत नो पकड़ के जननों मार देन पर अंगद फुर्ती नाल उत्व नस गया ते अपनी सैना नाल जा मिलिया इस पिछो बंदरा ने दबा दब हमला कर दिता ते प्यानक युद शुरू हो गया है नेरा पै जानते वी लड़ाई बंद ना होई उस देन श्री रामचंदर वल्लों राजक्मार अंगद ने अपने रामन वल्लों उदे बहादर राजक्मार इंदर जीतने बड़े जौर वखाए उन्हें तीरा नाल श्री रामचंदर आते लक्षमान सखत कायल के वेरियां विच होई तबाई दा नजारा विखाया अपने पती न मूर्शत होके डिगा वेक के सीता कबरा आगे कुछ चिर पिछाओं जद रामचंद नो खोश आई ता अपने प्यारे प्रा लक्षमान नो लगे प्यावेक के बड़ी दर्दना का वाज वीच क्यान जे लक्षमान जो मेननु जानना नो भी वद प्याराए मारया गया है सीता वर गी इस्तरी ता मेननु फिर भी मिल सकतिये बर मेननु फिर लक्षमान कितों मिले गा पर फोड़े चेरे पिछल लक्षमान नो भी खोश आ गी इसते सारे ऺcipal प्याद सेरी था खुशी दिलाय लड़ना अपनी खेठी समझदा सी उन्हादे टाक्रेली मजबूर हो गया ते इंदरदीत निकंबा ते होर प्रसिद्ध जोद्यानाल मैदान वीच आ गया रामदी शान रेके श्री रामचंदर दियां अक्खामी चुन्दे आ गया उन्हें कल्ले नहीं सुग्रीव नू हनुमाना ते नील नू लम्मया पादेता फिर लक्षमन उदे टाक्रेली नित्रया ते दोमी योदे एक दूजे ते जबर दस्त वार कर दे रे अंत लक्षमन जखमी होके फिर डिग पया हुन रामचंदर ते रामदा मुकाबला शुरू होया रामदी छाती वीच एक तीर वज्जा ते ओ लड़ खड़ांदा होया थल्ले जा पया श्री रामचंदर ने क्या तू साधी सैना दे बड़े योदे मारे ने पर हुन तू ठ हक गया यापदाएं मैं तेरे ते वार नहीं करना चंदा तुम हल विच जाके अराम कर रामदा होके उत्थों चला गया ते अपनी था अपने प्रा राखश कुम करनों पेजिया सुगरीवत हनुमान ओदे टाक्रेले निकले प्रोवी जखमी होके डिग पे इतने करन दी मौत ते बड़ा दुख होया बक्की सरदारा ने कठे होके एक वार फेर हला बोलके जित प्रापद करन दा रामद विश्वास दवाया ते लड़ाई फेर तेज हो गए रामदा लड़का अती काय लक्षमन दे हथो मारे गया फिरो दे वड़े लड़के इंदर जीत दे दर्म्यान प्यानक टक्रा होया जिस विच लक्षमन ने इंदर जीत दा सिर ला दिता इंदर जीती मौत नाल रामदा दिल तुट गया पर फेर वियो सिरलत योदा हिम्मत करके आप इस जिंदगी मौत दिल ड़ाई विचे कुद प्या उधिया क्या शक्ति अग्गे सब व्यारी प्यापीत होगे रामदा तेज परताफ वेग के देवते भी खम खंदे सन उन्नों वेगते हैं बंदर भी फॉज पिछां हट गी ते रामदा सिरी रामचंदर नाल अमों समने तक्रा शुरू होगया ओद्वे अजित योदे तलवार दे तनी अते तीर अंदाजी वीचे निपोन सन काफी समय दोहां मिच्चों तक कोई वी एक दुजे नों हराण वीच सफल ना होया मुक्का ताड़के लक्ष्मन ने रामदे रत्वान नों कायल कर देता इसलिए रामद नों रात्तो थल्ले उपतर के लड़ना प्या ओदे एक तीरना लक्ष्मन अते सत दिन अते सत रातना जंग यारी रहा अंतनु शिरी रामचंद ने वर्मावलों इंदर देवतानों दित्ता होया कुमान कड़िया ते पूरा तान लाके एक ऐसा तीर छड़िया जो रामदी छाती दे एन विच जाके वज़्जा तीर दे वाजदेया ही हत्थों प्यार दा अंत हो गयाए ओ होन मैंनू एन्ना ही प्याराए जिना कि तेन्नू ओ पूरे सनमानना ओधी अंतन किर्या दा प्रबंद करू किर्या पिछ विबिशन नू सिरी रामचंद ने लंका दी राजगदी ते बठाया ते हनुमान नू अग्या किती कि ओ सीता नू जित पिछले कर्म होंदेने तसीहे देन वाले उना दे कर्मा विच वासुन देने उना दा कोई कसूर्णियं दा सननू सब्दे द्या करनी चाहिए इस पिछों हनुमानते विबिशन सीता नू राथ विच बठाके उस था पहुंचे जिते शिरी रामचंद बैठे सन सीता ने उन पकड़ लेके जान रावन दी मौत अकवा प्रिया सब गटनामादा हाल दस्या सीता प्यारते सतकार परिया अखा नल अपने पती दे बचन सुन दी रही आंतनू शिरी रामचंद ने क्या रावन अपने किते दी सजा मिल गई है तेरी खातर मैं ए युद लड़िया ते अन दुरू आगे ओ कहन लगी तुसी एहोज एक ठोर शबद क्यों बोल रहे हो जिवें कि मैं कोई आम ते कटिया इस्तरी हुन दी हां असी दो में इतना चेरे कठे रहे हां कि तुसी हाली तक मेरे प्यार नू नहीं समझा जे तुसी मैंनो इस तरह इक दुरकारना सी तर तुस जते ही शक किता जा रहे तर मेरे जून दा हक के ही किये। लक्षमने आग्या लेई श्री रामचंदर वल वेख्या उना दे इशारे ते चिखा त्यार कर देती सीता श्री रामचंदर नू प्रनाम करन बिच्छों अगनी देव तेनू पराथना करन लगी। हे अगनी देवता मेरा मन सदा अपने प्यारे पती राम दे चरना वीच रहाए पर क्योंकि वो मेरी पवितर ता ती शक का रेज ने तू आज मेरी लाज रखी। एक कहके सीता अगनी दे बल दे पामबणा वीच कुद पई पर अगने उन छुया तक वीना ते जादो हे जुग का सीता रामदे महल वीच चोखे समय तक रही है। एज जरूरी सी कि सब लोका समने वो अपनी पवितर ता दा सबूत दे ले जै मैं सीता नो इस परक तो बिना ना ले जादा ता मैंनू सब लोग अपरादी समझे मैंनू पूरा जिकें सी कि सीता दा प्यार बिलक वापसी इस तरह स्री राम चंदर के सीता दा फेर मिलाप हो गया हुन्ड श्री राम चंदर दे बनवास दे 14 साल पूरे हो गये सन्ड इसलिए अगले दिन अजुद्यावल वापस जान दी पूरी त्यारी शुरू होगी उन्हा सब सिपाईयानों जिना ने श्री राम चंदर साथ दित्ता सी इनाम एक राम दित्ते गे ते अपनी मित्तर कलो विदाईगी लेके श्री राम चंदर लक्ष्मन ते सीता रावां दे पुष्पक नामी विभान विच बैठके युद्यावल तुर्पे हनुमान ते सुग्रीवी उना ना युद्या जानली उस विच गे र श्री राम चंदर ने उन्हों रिशी पर्दवाज दी कुटिया लगे उतार लिया रिशी दी राजी खुशी बरे पुछके उना हनुमान नो अजुद्या वल पे जया तां जो ओना दी वापसी दी इतला परत नो दस आवे ते वेखे की एक खबर सुनके परत खुश हुश हनुमान ने परत समने चुक्के पर नाम किताया ते श्री राम चंदर दी वापसी दी खबर सुनाई एक खबर सुन्दया ही परत नो इतनी खुशी हुई कि वेखोश होके डिग पया फिर होश वीच आके पुछन लगा राम चंदर इस वेले किते नेते उना दे दर्शन कद हनुमान ने दस्या क्यों रिशी पर्दवाज दे तपोवन वीच ठैरे होए सन अते स्वेरे ही अजुद्यावल आउन गे परत ने खुशी वीच किया शुकर है अज एन्ने सालने पिछों मेरी आस पूरी होई है परत ने राजमंत्रियानों श्री राम चंदर दे स्वागत ली पूरी त्यारी दा हुकम दिता जद लोकां ता के खबर पहुंची ता उनना दी खुशी दी कोई हद न रही स्वेर स्वेर गलिया कुचे लोकां दे हजुम नाल खचा खच पर गे कुशल्या स्मित्र ता ते दश्रा दिया हो राणिया परत दे नाल ही अजुद्या त कुशल्या के कई सुमित्रा दे चर्ना नुचुया परतने स्री रामचंदर दे खडामा उनना दे पैरा मीच पौंद्या क्या ए तोहड़ी राजदी निशान्नी ने आज ज मैनू पर पूर खुशी है कि मैं तोहड़ी अमानत तहान नू मोड़ दया तोहड़ी ना ते अथविच बैठे इंज लागरे सान जिमें अकाश दे तारया वीच चंदरमा चमक रिया हंदा है लोका ने उना ते फुला नी बर्खा कीती अगले दिन सीता ते शिरी रामचंदर तकहते बैठे अते विशिष्ट ने ताजबो शीर दी रसंपूरी कीती शिरी रामचंदर ने सीता दा मंतव तार दें हसके क्या सुंदरी एहार तो अपने मर्जी नाल जिसनों चाहे दे सकती हैं सीता ने ओहार सिरी रामचंदर दी अग्या लागे हनुमान दे हत्फडा देता क्योंकि उन्हें मुसीबत दे समय एक वफादार सेवक वांग सिरी रामचंदर दी आके सुनिहा पंचाया सी फिर शिरी रामचंदर ने लक्ष्मन नो अपने नाल ही सिंगासंते बैठके राजबाट वीच बराबरीदा हिस्सा लैन ले अग्या कीती पर लक्ष्मन ने एक कह के ना कर दिती मैंनो अपना निमाना जय सेवक वनके ही अपनी सेवादा मान ये राज एक अदर्शक राज सी जिसनो असी अज तक राम राज दे ना नाल याद कर दे हां हर था राज वेच शांती सुख खते खुशाली सी ना उथे कोई काल प्या सी ना भुमारी फैली सी ना कोई उथे चोरी जान डाका पेंदा सी ग्रीबी दा किते ना निशानी सी इंज पर ती थुन्दा सी कि स्वर्ग तर्पी ते उत्तर आया है कहानी दा अंतर एक दिन सीता ने श्री राम चंदर नो इच्छा परगड किती क्यों गंगाते रह रे रिश्यां दे दर्शन करना चौन दी हैं श्री राम चंदर ने सीता नो इस जात्रा दी आग्या दे र और मास दे समेंदियां कटना मादा जिकर करन लगे उना दे कमेंतर प्दर ने कया कि लोग उना दे बारे कई चंगियां मुंग Gramya अफमा मा उठा रहे हन शिरी रामचंदर दे पुछन ते उन्हें दस्या कि लोग उन्हा दी बीटा दी बड़ी प्रसंसा करदे रंदेहन पर केंदेहन कि राजे दे इस्तरी दा एक प्रायम नुख पास रहना पर जाली एक प्याडी मिसाल काइन करदा है यह सुनके शिरी रामचंदर नू बड़ा दुख होया ते उन्हाने लक्षमान नू किया कि उसीता नू रिशी वालमीक पास छड़ाए ते वापस ना ले आए उन्हा किया मिनों पता है कि सीता एक टोउित्तर इस्तरी है पर एक राजेली इज़त जिंद जानतों में उच्छी है जास सीता नू लक्षमान ने यस नहा दिता ता सीता दे मन वीच बड़ा तक्का लगा पर उन्हे किया मिनु पता है इसलिए मैं विछोड़ा बरदाश करन दी पूरी कोशिश करांगी इसलिए सीता रिशी वालमिक की दे तपविन जाके रहन लग पई रिशी ने आश्रम दे सब वासियानों सीता पूरी इतना ख्याल रखन दा आदेश दिता इना दिना विछी सीता ने दो लड़कियान जर्म देता एक दाना लव ते दुझे दाना कुश रख्या गया इस कटना नों बारां को साल होए होने ने कि शिरी रामचंदा ने असम मेर जाग रचया वालमीक ने अपने आश्रम दे दो लड़कियान यग विच जाके रमायन दी कथा गा के पढ़नली पेज जया जद उना ने रमायन गा के पड़ी तो उना नों सुनके सब जाने बड़े हैरान हुई जद शिरी रामचंदा नों पता लगा कि ओ ओधे अपने राजकमर लावते कुशन ता उना वालमीक नों बेंती किती ज़े सीता परजा समने आके अपनी पवितर दादा सबूत देवे ता उसनों मुड़ बसा लेंगे वालमीकी नों बेंती परवान किती ते सीता नों ना लै वो अजुद्धे आए सीता ने परेदर बार विच किया मैं अपने पती शिरी रामचंदर ते स्वा सुफने विच भी किसे प्राय मुनुख न अपने मान विच थान नहीं दिती जे मैं सच्चियां विश्णों तू मेरी लाज रखीं ए शब्धाली सीता ने मुवी चीही सन की लग्यां ही तर्टी फट गई तो उस विच सीता अलोप होगी इस ते अकास नों फुल्ला दी वर्खा होई शिरी रामचंदर ने दुखी होके किया हे तर्टी माता मेरी सीता मेनू वापस कर पर सीता उथे पहुंच चुकी सी जित्थो मुनुख मुड़ वापस नहीं आ सकता शुब इश्यामा सैथ तन्वाद हरजीत पम्रा एसी इक स्लोक विच रमायन दा पूरा वर्णन एसनो संपूरन कथा केंदे हैं रमायन दी संपूरन कथा